हेलो एवरीवन, मेरा नाम Anand Shankar है और मैं IT manager हूँ Revenue and Land Reforms Department में। ये training video basically Revenue and Land Reforms Department के बारे में है। ये पहला वीडियो है इस सीरीज़ का। ये बेसिकली सीरीज स्टार्ट हमने किया है जो नए कर्मचारी अभी ज्वाइन किए हैं या अभी 1000 के आसपास ऑपरेटर ज्वाइन करने वाले हैं, ये उनके लिए है। तो हम लोग एक एक करके सारे टॉपिक, जितने भी Revenue Department के टॉपिक्स हैं जो कि आपको काम करने में सहायता करेंगे, एक्ट रूल्स हो या फिर सर्विसेज जो ऑनलाइन चल रही है उसको कैसे ऑपरेट करना है, वो सारा हम इस सीरीज में बनाएंगे। ये आप देख रहे होंगे ये ट्रेनिंग वीडियो वन है और हम लोग ट्रेनिंग वीडियो वन को स्टार्ट कर रहे हैं basically introduction to the department. आप Department के पहले बारे में जानिए कि क्या Department काम करता है, कौन-कौन से इसमें ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। उसके बाद हम लोग बेसिक से स्टार्ट करेंगे। जैसे आ, पहली बार मैं ही ज्वाइन किया था, जब मैं ज्वाइन किया था तो मेरे को ही नहीं पता था कि खाता खेसरा क्या होता है, ज़मीन का रकबा वगैरह क्या होता है, चौहद्दी, और बहुत सारे टर्मिनोलॉजी होते हैं जो कि क्या होते हैं। तो ओवर the period हम बहुत ही सीनियर और जो मोस्ट एक्सपीरियंस जो एक्ट रूल्स Revenue के बनाते हैं लोग, मैं उन्हीं के साथ रहता हूँ, तो बहुत चीज़ सीखा हूँ और हर रोज़ सीखता हूँ। जो नहीं समझ में आता है तो मेरे लिए बहुत ही आसान है, मैं फ़ोन करता हूँ, उनसे पूछ लेता हूँ कि कैसे होता है। तो ये आप लोगों के लिए उतना आसान नहीं होगा क्योंकि आपके पास अगर लोग जानकार नहीं होंगे तो आप पूछ भी नहीं सकते हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि हर एक टॉपिक जो आपको जानना है वो मैं बताऊँगा फ्रॉम बेसिक, मतलब कि एक ऐसा आदमी जो कि पहली बार कोई कुछ नहीं जानता है तो उसको भी समझने में आसानी होगी। और मेरा जो ट्रेनिंग होता है जो मैं यहाँ पर भी देता हूँ तो मैं बेसिक से देता हूँ कि अगर कोई नया लड़का भी आया है उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो वो कैसे करे। तो ये ट्रेनिंग वीडियो वन है और इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ये पहला वीडियो है और इसके साथ मैं बहुत सारा वीडियो बनाने वाला हूँ। और इस ऑलरेडी चैनल पर पचास साठ वीडियो ऐसा है जो कि आपके काम के लिए है, जो हर रोज़ आप काम करिएगा। बहुत सारा चीज़ आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा जो कि आपको काम हर रोज़ ना पड़े, लेकिन जो इस पे पचास वीडियो जो है वो हर रोज़ आपको काम करना है। कैसे ऑपरेटर का ऑपरेटर क्या करता है या फिर कर्मचारी को कैसे रिपोर्ट करना होता है, क्या क्या ध्यान देना होता है, कैसे उनको जमाबंदी में चेक करना होता है, सुधारना होता है, ये सारा वीडियो ऑलरेडी डाला हुआ है। आगे मैं इसमें बना जो वीडियो बता बनाऊंगा वो सारा भी इसी से रिलेटेड होगा, लेकिन फ्रॉम बेसिक से स्टार्ट करूंगा। उसमें केवल आपको ऑनलाइन सर्विसेज से ट्रेनिंग वीडियो है। इसमें मैं अभी सब्जेक्टिव मैटर भी, एक्ट रूल्स वगैरह भी, या फिर जो होते हैं टर्मिनोलॉजी वगैरह, वो सारा चीज़ कवर करूंगा। तो ट्रेनिंग वीडियो वन में सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये ट्रेनिंग क्या, मेरा, मेरा नौकरी हो गया, हम जाएंगे ऑफिस में काम करेंगे। तो एक हमारे जो पहले एसीएस थे, उनका नाम है विवेक कुमार सिंह और वो अभी डेवलपमेंट कमिश्नर ऑफ बिहार हैं। उनका हर ट्रेनिंग जो होता था, जो भी बैच स्टार्ट करते थे, ये एक चीज़ बताते थे। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ और मेरा डायरी देखिएगा तो मेरे डायरी के पहला पेज पर यही लिखा हुआ है, KID Factor. उनका हर बार यही फैक्ट, मतलब ट्रेनिंग में सबसे पहले यही बताते थे कि KID Factor क्या है और हर एक आदमी के पास एक KID Factor होना चाहिए। पहला, के से नॉलेज होता है, दूसरा आई से इंटीग्रिटी या इमेज और इंटरपर्सनल बिहेवियर, और डी से डिलीवरी होता है। तो नॉलेज, उनका कहना था कि अगर आपके पास नॉलेज है तो आप कौन है मायने नहीं रखता है। अगर आप अपने अंचल में कर्मचारी हैं और आपके पास आपके अंचल के बारे में सबसे अधिक जानकारी है तो आपके डीएम, कमिश्नर या जिसको भी जानकारी के लिए कोई सब्जेक्टिव मैटर में आपके बुलाना होगा तो हो सकता है आपके सर्किल ऑफिसर को बुलाए, आपको बुलाया जाए। ये कोई नहीं देखता है कि वो कौन है। तो ये नॉलेज मायने रखता है और नॉलेज आपको अंचल में काम करने का, अगर मान लीजिए आपके पास नॉलेज नहीं है तो आप दूसरे पर डिपेंडेंट रहेंगे। अगर आज के अगर कर्मचारी हैं और उनको कंप्यूटर नहीं आता है तो आज वो ऑपरेटर पर डिपेंडेंट है। ऑपरेटर क्या करता है ये फिर उसी के ऊपर है। तो आपको हर एक चीज़ के पास का नॉलेज होना चाहिए। नॉलेज में हो गया आपके एक्ट की जानकारी होनी चाहिए, रूल्स की जानकारी होनी चाहिए, कौन चीज़ कैसे होता है, सारे चीज़ जानकारी होनी चाहिए। तो नॉलेज आपके पास जितना है आप उतने रिच आदमी हैं, आप, आपका रिस्पेक्ट उतना ज़्यादा है। दूसरा है आई से इमेज, इंटीग्रिटी और इंटरपर्सनल बिहेवियर। आप ऑफिस में काम करते हैं तो आपके आसपास वाले लोगों से कैसा बिहेवियर, आपके पास जो पब्लिक आता है उसके उससे कैसा बिहेवियर है, ये बहुत मायने रखता है। दूसरा है इंटीग्रिटी। तो इंटीग्रिटी ये है कि आप समझ सकते हैं कि आप कितने ईमानदार हैं। अगर ईमानदार हैं तो आपको रिस्पेक्ट है, आपको कोई खरीद नहीं सकता है। और आप अपने यहाँ जो काम कर रहे हैं अपने एक्ट रूल्स के अनुसार कर रहे हैं, आपसे कोई गलत तरीके से बात नहीं कर सकता है अगर आपके इंटीग्रिटी है और आपकी इमेज अच्छी है। तो ये आपका, अभी आप नए ज्वाइन किए हैं तो ये आपका फ्यूचर डिसाइड करेगा कि आपका इमेज कैसा है, इंटीग्रिटी कैसा है, ठीक है। आपको ये रिस्पेक्ट देगा, आपको खुद से सेटिस्फेक्शन रहेगा, आपको एकदम, अगर आप ईमानदार हैं तो आप टेंशन फ्री, कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, टेंशन फ्री लाइफ जिएगा। अगर आप कोई गलत काम कर रहे हैं तो आपको हमेशा टेंशन बना रहेगा कि वो गलत काम किए हैं, कभी ना कभी पकड़ा जाना है और कभी ना कभी आज के डेट में पकड़ा जाना है, क्योंकि ये मैनुअल मेथड से अब Revenue का कोई काम होता नहीं है, ठीक है। तीसरा है डिलीवरी। अगर मान लीजिए आपकी इंटीग्रिटी है और आपके पास नॉलेज है और आप म्यूटेशन करके नहीं दे रहे हैं, आप जमाबंदी अपने यहाँ नहीं सुधार रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, तो ये दोनों मायने रखता है। तो आपको डिलीवरी देना ही देना है। तो ये तीन चीज़ आपके लाइफ में होना चाहिए। आपको सक्सेसफुल तभी बनाएगा, आपको पहचान देगी एक अलग और आपको रिस्पेक्ट देगा ये आपके लाइफ भर। तो ये तीन चीज़ KID Factor, ये आपको बताना था कि क्यों आपको ट्रेनिंग दिया जा रहा है। आपको नॉलेज बढ़ाना है, नॉलेज बढ़ेगा तो आप ऑब्वियस एक नॉलेज रहेगा तो आप डिलीवरी देंगे, और नॉलेज रहेगा तो आप अपना रिस्पेक्ट कभी नहीं खोएंगे। तो आप, आप ऑब्वियस है कि इमेज और इंटीग्रिटी अपना बनाए रहेंगे, आसपास लोग वाले लोगों के साथ अच्छे से पब्लिक जो आएगा उससे अच्छे से बिहेव करेंगे। अब हम लोग चलते हैं जो हमारा टॉपिक था Department का इंट्रोडक्शन के बारे में, ठीक है। तो Revenue and Land Reforms Department basically क्या होता है कि जितने भी लैंड से रिलेटेड मैटर होते हैं वो ये हैंडल करता है। राजस्व प्रशासन जो होता है, Revenue एडमिनिस्ट्रेशन, ये Revenue Department प्रोवाइड कराता है। और सबसे पहला इसमें एक जो बेसिक जो मेन काम होता है पब्लिक से रिलेटेड होता है, वो होता है कि जो गृहविहीन लोग होते हैं उनको बसने के लिए ज़मीन उपलब्ध कराना होता है। तीन डेसिमल से पाँच डेसिमल जैसा उपलब्ध रहा, पाँच डेसिमल देना होता है या तीन डेसिमल भी जो अगर बसा हुआ है तो उसको दिया जाता है। और अगर मान लीजिए कि कोई आदमी को आप ज़मीन पर बसाए थे और वो किसी गलत आदमी द्वारा, दबंग द्वारा हटा दिया गया, तो उसको दखल दिलाना भी इसी Department का काम होता है। ये पब्लिक ओरिएंटेड दो काम होते हैं। तीसरा होता है कि सर्विसेज हम लोग देते हैं, जैसे हमारा इस Department का काम ही है कि लैंड रिकॉर्ड्स, मतलब जो ज़मीन का कागजात होता है उसको मेंटेन करना। तो जैसे ही खरीद बिक्री होता है या फिर कोई आदमी डेथ होता है तो उसका दाखिल खारिज होता है, मतलब नाम का अंतरण होता है, जैसे पहले किसी के और के नाम पर था और ज़मीन बेच दिए दूसरे का नाम पर, तो दूसरा आदमी अपना जो नाम का चेंज कराने आएगा उसको ऑनलाइन, उसको दाखिल खारिज बोलते हैं। तो दाखिल खारिज ये Department करता है। लगान कलेक्शन होता है, ज़मीन का जो रेंट करता है वो होता है। एलपीसी हम लोग इशू करते हैं, Revenue Department द्वारा एलपीसी दिया जाता है। और जो रोड वगैरह बनते हैं तो ज़मीन का जो भूअर्जन होता है वो यही Department करता है, या फिर सरकारी ज़मीन है अगर कोई और उसको उस पर रोड बनाना है तो सरकारी ज़मीन का भी हस्तांतरण भी यही Department करता है। सारी सर्विसेज को ऑनलाइन उपलब्ध कराने का जिम्मेदारी भी इसी Department की है। जितने भी Revenue से सर्विसेज है, Revenue रिकॉर्ड है सारे। चकबंदी इस Department द्वारा होता है। सर्वेक्षण इस Department, लैंड का सर्वे अभी हो रहा है, बिहार स्पेशल सर्वे, वो यही Department करता है। और जो ज़मीन, जो सरकारी ज़मीन होता है, भूहदबंदी से मिला होता है या भूदान से मिला होता है, ये सब क्या होते हैं भूहदबंदी भूदान, वो आगे आपको हम बताएंगे। वो भूमिहीनों के बीच वितरण करना भी इसी Department का काम है। तो ये Department का क्या क्या काम है ये आपको इस स्लाइड में दिखा। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखते हैं कि बिहार का जो Revenue एडमिनिस्ट्रेशन है उसका Geographic इंफॉर्मेशन और Administrative Structure क्या है। तो बिहार में कुल लगभग चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का एरिया होता है जो बिहार के।
जो बिहार का मैप आप देखते हैं वो इतने स्क्वायर किलोमीटर का है। उसके बाद ग्रामीण क्षेत्रफल इसमें ज़्यादा है nine three three five eight वर्ग किलोमीटर, जहाँ पर हमारा Revenue एडमिनिस्ट्रेशन जो होता है, मौजा वगैरह जो आप सुनते हैं, वो ग्रामीण क्षेत्रों में जो होता है वो इतना किलोमीटर में है। उसके बाद थर्टी एट जिला है बिहार में, नौ परमंडल में बटा होता है ये जिला। बिहार में नौ परमंडल है और नौ परमंडल में लगभग अड़तीस जिले हैं, कुल अड़तीस जिले हैं। उसके बाद अनुमंडल हमारे पास एक सौ एक है, पाँच सौ चौंतीस अंचल है और हमारे पास जो पंचायत हैं लगभग आठ हज़ार चार सौ तिरसठ, ये बढ़ते रहता है घटते रहता है, तो अभी पचासी छियासी सौ के आसपास होगा। हर बार जब भी पंचायत का इलेक्शन होता है और वहाँ पर अगर एक नया पंचायत बनता है तो इस तरह से होता है। और उसके बाद उसमें ग्राम राजस्व ग्राम की संख्या जो है वो पैंतालीस हज़ार आठ सौ बासठ की है। तो ये हमारा Geographic इंफॉर्मेशन हुआ बिहार का। कुल हमारे पास नौ परमंडल, अड़तीस जिला, एक सौ एक अनुमंडल, पाँच सौ चौंतीस अंचल और हल्का जो होता है वो पंचायत के कोटर्मिनस होता है, मतलब जितने पंचायत उतने हल्के होंगे। पहले जो होता है हल्का एक अलग से यूनिट होता था, लेकिन बाद में इसको 2011 के आसपास इसको पंचायत और हल्का को कोटर्मिनस कर दिया गया, तो जितने पंचायत उतने हल्के। उसके बाद राजस्व ग्राम होता है। Revenue एडमिनिस्ट्रेशन में सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट जो होता है एडमिनिस्ट्रेशन का वो राजस्व ग्राम होता है। उसके ऊपर हल्का होता है, हल्का मतलब पंचायत। उसके बाद अंचल आता है, अंचल के बाद डीसीएलआर और अनुमंडल कोर्ट आता है, मतलब अनुमंडल में डीसीएलआर और एसडीओ बैठते हैं वहाँ। उसके बाद फिर जिला आता है, जिला में डीएम और एडीएम होते हैं और भी बहुत सारे ऑफिसर होते हैं, हम आपको आगे बताएंगे। और उसके बाद डिविजनल कमिश्नर होते हैं, उसके बाद बोर्ड ऑफ Revenue और फिर विभाग होता है। ये इतने होते हैं। उसके बाद हम लोगों का Department का Administrative Structure क्या है, तो Department के जो सर्वे सर्वा हेड होते हैं वो माननीय मंत्री होते हैं। उसके नीचे जो एडमिनिस्ट्रेशन साइड से होते हैं वो अपर मुख्य सचिव होते हैं, ठीक है। अपर मुख्य सचिव के नीचे सारे क्षेत्रीय मुख्यालय और निदेशालय और भी जितने भी ऑर्गेनाइजेशन इस Department के हैं वो सारे आते हैं। तो मुख्यालय में मुख्यालय के हेड अपर मुख्य सचिव होते हैं एडमिनिस्ट्रेशन साइड से, और मंत्री जी उसके आ, मतलब पॉलिटिकल साइड से होते हैं। तो हेड मंत्री जी कहते हैं। मुख्यालय में विशेष सचिव होते हैं, अपर सचिव होते हैं, संयुक्त सचिव होते हैं, उप सचिव होते हैं, अवर सचिव होते हैं, प्रशाखा पदाधिकारी और सहायक, सहायक के नीचे भी यूडीसी एलडीसी का पोस्ट होता है। तो ये सारे पोस्ट क्या होता है, अभी आप ज्वाइन किए आपको पता चल जाएगा। मतलब आप जैसे आप कर्मचारी से ज्वाइन किए हैं तो आप उसी तरह से फिर Revenue ऑफिसर बनेंगे और प्रमोशन होगा तो फिर अंचल अधिकारी और डीसीएलआर बनेंगे। उसी तरह से ये सारे पोस्ट होते हैं, अवर सचिव, उप सचिव, संयुक्त सचिव, अपर सचिव, विशेष सचिव, इस तरह से ये पोस्ट बीएस ऑफिसर का होता है, बिहार सेक्रेटेरिएट सर्विसेज का होता है।
हमारे क्षेत्रीय कार्यालय में जो होता है, जो रीजनल ऑफिसेज होते हैं जहां आप काम करते हैं राजस्व कर्मचारी अमीन, उस आपके ऊपर राजस्व अधिकारी होते हैं, उसके ऊपर अंचल अधिकारी होते हैं, अंचल अधिकारी के ऊपर अनुमंडल पदाधिकारी या भूमि सुधार समाहर्ता होते हैं, उसके ऊपर होते हैं अपर समाहर्ता जो एडीएम होते हैं, और उसके ऊपर समाहर्ता जो डीएम होते हैं, उसके बाद डिविजनल कमिश्नर प्रमंडलीय आयुक्त होते हैं, और उसके बाद विभाग होता है। उसी तरह से विभाग में तीन निदेशालय है। चकबंदी निदेशालय का बेसिकली काम है कंसोलिडेशन, जो क्या होता है हम आगे आपको बताएंगे। चकबंदी मतलब कि छोटे छोटे अगर चार किसी की जमीन है और उसको एक जगह लाकर मतलब कंसोलिडेटेड एक चक बनाना, उसको चकबंदी बोलते हैं। भू अभिलेख एवं परिमाप में बेसिकली लैंड सर्वे का काम होता है, जो अभी पूरे बिहार में स्पेशल सर्वे चल रहा है। जमीन का सर्वे कि कौन जमीन किसके नाम पर है, ये सर्वे होता है। और भू अर्जन का काम आप लोगों को पता है, भूमि अर्जन करना, जो भी कोई भी अभी डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट होता है, रोड बनना है, एयरपोर्ट बनना है, या फिर सिंचाई का बांध बनना है या कुछ बनना है, इसके लिए जो लैंड का एक्वायर किया जाता है वो भू अर्जन निदेशालय द्वारा किया जाता है। उसके बाद एक गजेटियर हमारे यहाँ होता है। गजेटियर बेसिकली गजट होता है जो कि बिहार के बारे में, हर एक जिला के बारे में पब्लिश होता है कि इस जिला में क्या मतलब यहाँ के किस तरह का लोगों का लाइफ स्टाइल क्या है, क्या है। एक गजट पूरी पूरा होता है, वो आपको वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। हमारे Revenue Department के वेबसाइट पर हर एक जिला का अलग अलग गजट है। उसके बाद भूमि, बिहार भूमि न्यायाधिकरण है, एक ट्रिब्यूनल है जो Revenue से रिलेटेड लैंड डिस्प्यूट से रिलेटेड जो केसेस बहुत ज़्यादा हाई कोर्ट में आते थे, तो हाई कोर्ट ने इंस्ट्रक्शन किया था कि आप अपने यहाँ एक बिहार भूमि न्यायाधिकरण का गठन करिए और जो केसेस जो आते हैं हाई कोर्ट के अलावा वहाँ पर भी इसके बारे में तो एक न्यायाधिकरण का हमारे यहाँ गठन हुआ था। ये हमारा Administrative Structure है Department का। उसी तरह से अगर भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय का अगर Administrative Structure देखिएगा तो मुख्यालय में निदेशक होते हैं जो डायरेक्टर होते हैं, और उसके बाद सहायक निदेशक होते हैं, उसके बाद फिर उसी तरह से प्रशाखा पदाधिकारी और सहायक वगैरह होते हैं। क्षेत्रीय कार्यालय में बंदोबस्त पदाधिकारी होते हैं, सेटलमेंट ऑफिसर जो डीएम होते हैं या फिर एक अलग से पोस्टिंग भी होती है। उसके बाद प्रभारी पदाधिकारी होते हैं, सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी होते हैं, कानूनगो होते हैं, अमीन होते हैं, ये सारे पोस्ट होते हैं। उसके बाद बिहार सर्वेक्षण कार्यालय गुलजारबाग भी है। गुलजारबाग का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जहाँ मैप वगैरह मिलता है। तो उसके नीचे उपनिदेशक होते हैं, उसका हेड करते हैं उपनिदेशक। उपनिदेशक एक IT का भी वहाँ पर प्रौद्योगिकी का एक टेक्नोलॉजी वाला एक पोस्ट है, और उसके बाद एक सहायक निदेशक प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन का एक पोस्ट है। उसके बाद सर्वे बिहार राजस्व प्रशिक्षण संस्थान बोध गया और आपको शास्त्री नगर में भी एक अभी खुल गया है, वहाँ पर प्राचार्य होते हैं, मतलब प्रिंसिपल, और वहाँ पर इंस्ट्रक्टर का पोस्ट होता है।
चकबंदी निदेशालय में उसी तरह से निदेशक होते हैं। निदेशक के नीचे संयुक्त निदेशक, उप निदेशक और उसके बाद फिर प्रशाखा पदाधिकारी और सहायक होते हैं। क्षेत्रीय कार्यालय में उसी तरह से उप निदेशक, चकबंदी निदेशक, सहायक चकबंदी पदाधिकारी, अमीन वगैरह होते हैं। चकबंदी का बेसिकली काम आपको पता है कि छोटे छोटे टुकड़े में जो जो किसी का खेत बटा होता है तो सबको एक जगह चक बना के और देना, ये चकबंदी का काम होता है। भूअर्जन निदेशालय में बेसिकली आपको हेडक्वार्टर में निदेशक, सहायक निदेशक और उसके नीचे फिर मतलब ऑफ़िस होता है जहाँ पर प्रशाखा पदाधिकारी और असिस्टेंट वगैरह होते हैं। क्षेत्रीय कार्यालय में आपके जिला भू अर्जन पदाधिकारी, अपर जिला भू अर्जन पदाधिकारी, कानूनगो और अमीन का ये सारे पोस्ट होता है। ये आपको स्ट्रक्चर रहा Administrative Structure. अब हम लोग चलते हैं कि कौन कौन से Important Acts हैं। तो Revenue Department के हर एक काम जो होता है वो किसी न किसी एक्ट से होता है, ऐसे हाइपोथेटिकली कुछ भी नहीं होता है। अगर कुछ भी हो रहा है तो वो किसी एक्ट से ही होगा। तो हमारे पास सबसे पुराना एक्ट जो है बीटी एक्ट जिसको बोलते हैं, बिहार टेनेंसी बिहार काश्तकारी अधिनियम नाइनटीन एटी एटी फाइव का है। उसके बाद Land Reforms एक्ट जो है 1950 का है। भूदान यज्ञ अधिनियम है 1954 का है। उसके बाद बीपीपीएसटी का जो एक्ट है 1947 Bihar privilege person homestead tenancy act 1947 का है। उसके बाद कंसोलिडेशन एक्ट एक्ट है 1956 का। उसके बाद भू हदबंदी सीलिंग का एक्ट है 1961 का। उसके बाद साहूकार अधिनियम है 1974 का। आ, उसके बाद भूमि विवाद निराकरण अधिनियम 2009 में बना था और एक लैंड कन्वर्जन का एक्ट बना हुआ था दो हज़ार दस का। जैसे मान लीजिए किसी के पास कृषि जमीन है और उसको उसको पेट्रोल पंप लगाना है तो सबसे पहले उसको गैर कृषि कार्य के उपयोग के लिए उसको कन्वर्ट कराना होता है। तो उसके लिए ये बिहार कृषि भूमि गैर कृषि प्रयोजन के लिए संपरिवर्तन अधिनियम है। भूमि विवाद बी एल डी आर ए के नाम से जाना जाता है, इसको हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे ये सारे। और बिहार भूमि दाखिल खारिज अधिनियम 2011 ये भी एक एक्ट है जो कि जिससे कि म्यूटेशन का काम होता है। तो ये 10 मेन Important Acts हैं जिसको आपको हम एक एक करके बताएँगे आगे के वीडियोस में। उसके बाद विभाग में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण योजना है, ये विभाग आपको हम स्टार्टिंग में ही बताए थे कि एक गरीबों को जमीन देती है। तो अभियान बसेरा के अंतर्गत अभी जमीन दिया जाता है गरीबों को। इससे पहले महादलित विकास योजना के अंतर्गत दिया जाता था। उसके पहले मतलब जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है तब से गरीबों को जिसके पास ज़मीन नहीं थी उसको सरकार कंटिन्यूअस तीन डिसमिल या पाँच डिसमिल ज़मीन मतलब घर बनाने के लिए बांटती आई है। ये अभियान बसेरा कार्यक्रम होता है। इसको बेसिकली बोलते हैं हम लोग गृहस्थल योजना या वासभूमि योजना।
इसका नाम हमेशा चेंज होते रहता है। इससे पहले इसका कुछ और नाम था, अभी अभियान बसेरा है, इसके बाद कुछ और नाम होगा। उसके बाद संपर्क सड़क योजना, एक ये 2011 के आसपास स्टार्ट हुआ था और इसका मेन काम ये था कि जो सड़क से कटे हुए टोला, मोहल्ला या गाँव हैं, उनको सड़क सड़क से जोड़ना, मेन सड़क से जोड़ना, ये संपर्क सड़क योजना था। ऑपरेशन भूमि दखल दहानी का मतलब ये मेन पर्पस था कि जो लोग को हम लोग पर्चा देते हैं, मतलब कि गृह स्थल योजना देते हैं, जिसके पास, जिस गरीब के पास ज़मीन नहीं है उसको ज़मीन देते हैं बसने के लिए, और उसको बाद में किसी दबंग द्वारा या फिर लोगों द्वारा हटा दिया गया और उसको फिर उसके ज़मीन को कब्जा कर लिया गया, तो उसके लिए ये बेसिकली एक अभियान चला था ऑपरेशन भूमि दखल दहानी, जिसमें कि हर एक पर्चाधारी को चिन्हित करना था कि वो अपने ज़मीन पर है कि नहीं, अगर नहीं है उसको डिस्प्लेस किया गया है तो उसको फिर से उस ज़मीन पर पोजीशन दिलाकर उसको बसाना इसका मेन पर्पस था। उसके बाद भू अभिलेखों का अद्यतनीकरण, मतलब computer updation of land records का काम भी सर्वे के द्वारा इस Department में किया जा रहा है। भू अभिलेखों का कंप्यूटरीकरण, जितने भी पुराने दस्तावेज थे उनको कंप्यूटराइज करना भी मतलब यहाँ से हो रहा होता है। लगभग सारी जमाबंदियाँ कंप्यूटराइज हो चुकी है, आपको मैप डिजिटाइज हो चुके हैं, सारे जितने भी मैप हैं वो सारे डिजिटाइज हो चुके हैं। उसके बाद आपको खतियान डिजिटाइज मिलेगी। अभी और भी अभी हाल ही में एक टेंडर हुआ है जिसमें एक कंपनी चूज हुई है, जिसमें उसका काम ये है कि जितने भी Revenue रिकॉर्ड्स हैं जिलों में उस सबको कंप्यूटराइज करना है, स्कैन करके और उसको ऑनलाइन अवेलेबल कराना है कि लोग उसको कभी भी देख सकें रिकॉर्ड्स को। तो ये सारी ट्रांसपेरेंसी की ओर ले जाएगा Department को और लैंड डिस्प्यूट घटेगा। उसके बाद राजस्व मानचित्रों का डिजिटाइजेशन अभी आपको पता है कि लगभग हमारे पास एक लाख चालीस हज़ार के आसपास Revenue मैप हैं जिसको कि हम लोग डिजिटाइज कर चुके हैं। ये आपको पता चलेगा Revenue मैप क्या होता है, कैसा दिखता है, ये सब हम आपको अगले मतलब वीडियो में आगे दिखाएंगे। उसके बाद सर्वे रिसर्वे अभी बिहार में बिहार स्पेशल सर्वे के नाम से चल रहा है, जिसमें मेन काम है कि जितने मतलब आज के हमारे पास जो सर्वे रिकॉर्ड्स हैं वो या तो सवा सौ साल पुराने हैं, सौ साल पुराने हैं। कैडेस्ट्रल सर्वे लगभग 1910 ईस्वी के आसपास हुआ था और रिविजनल 1960-70 के आसपास हुआ था। तो लगभग अगर कैडेस्ट्रल जो हुआ था वो आज से लगभग 110-20 साल पुराना हो गया। तो वो सारे आज के डेट में सर्वे के जो खतियान हैं वो बहुत आउटडेटेड हो चुके हैं। तो अभी इसलिए अभी सर्वे का काम चल रहा है, बिहार स्पेशल सर्वे, और बहुत जगह कंप्लीट भी हो चुका है। उसके बाद आधुनिक अभिलेखागार भवन निर्माण, अभी हर एक अंचल में आप अभी ज्वाइन किए होंगे और देखे होंगे कि एक मॉडर्न रिकॉर्ड रूम करके एक नाम से अंचल अभिलेखागार बना हुआ है। दो दो मंजिला बिल्डिंग है, उसमें ये Revenue के सारे जितने भी अभिलेख हैं और Revenue एडमिनिस्ट्रेशन वहीं से चलेगा। अब उसके बाद और भी महत्वपूर्ण जो कार्य हैं विभाग का, वो भू अर्जन है, ज़मीन अर्जन करना किसी भी प्रोजेक्ट के लिए। भूमि हस्तांतरण है। तो मान लीजिए रोड बन रहा है और बीच में उसमें आ गया कोई गवर्नमेंट लैंड, तो उसको हस्तांतरण किया जाता है रोड कंस्ट्रक्शन Department को। दाखिल खारिज एक महत्वपूर्ण काम है, मतलब आज के डेट में तो इतना नंबर ऑफ म्यूटेशन केसेज आते हैं कि अभी नए कर्मचारी आप लोग आए हैं तो बहुत सहूलियत होगा अंचलों को काम करने में। भू लगान संग्रहण ये ऑनलाइन होता है, मतलब ऑनलाइन जमाबंदी अवेलेबल है, उसमें लोग अपना ऑनलाइन जाके पेमेंट करते हैं। राजस्व संग्रहण है, Revenue कलेक्शन, वो आपको यह Department करता है। बहुत तरह के Revenue कलेक्शन होते हैं, आपको आगे बताएंगे हम। उसके बाद सैरात की बंदोबस्ती होती है, जो मान लीजिए बस स्टैंड होता है या हाट बाजार कचहरी, ये सब की बंदोबस्ती होती है। और इसका संरक्षण भी यही Department करता है। जैसे हाट बाजार अगर कुछ खराब हो रहा है तो उसका संरक्षण भी यही करता है। मेला का आयोजन भी हम ही लोग करते हैं, सोनपुर मेला हुआ चाहे बहुत सारे पितृपक्ष मेला हुआ, ये सारे Revenue Department ही करता है। श्रावण मेला हुआ, ये सब। उसके बाद बास्कित पर्चा का वितरण। बास्कित पर्चा बेसिकली होता है कि गरीबों को बसने के लिए जो ज़मीन दिया जाता है। तो ये Department के बारे में एक ओवरऑल आपको एक पिक्चर मिल गया होगा कि ये Department क्या करता है, क्या-क्या इस Department में होता है। अब हम लोग आगे चलते हैं, बेसिक ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स हम लोग देखेंगे कि मतलब जो लैंड रिकॉर्ड्स क्रिएट होते हैं वो कैसे क्रिएट होते हैं। तो ये हमारा ट्रेनिंग वीडियो टू है, एक वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। मेरा आपसे आग्रह है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि दूसरा वीडियो जब भी हम वीडियो डालें आपको पता चले और आप इसको देखें। हम लोग बेसिक ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स में हम लोग स्टार्टिंग से पढ़ेंगे कि बेसिकली लैंड रिकॉर्ड्स आखिर क्रिएट कैसे होता है। उसके बाद फिर हम लोग हिस्ट्री ऑफ बिहार, बिहार का हिस्ट्री क्या रहा है लैंड रिकॉर्ड्स के बारे में, ये सारा चीज़ देखेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों को thank you. आप लोग।